दोस्तों आज में करने वाला हूं कम्प्लीट वाकरांड रब्यू 2021 मारुती सुजु की एस्प्रेसो VXI CNG वेरेंट की और जिसके लिए मैं आया हूं मारुती सुजु की अरिना दीलर्सिप यानी कॉंपिटेंट ऑटो मॉपाइल जो की लोकेटेड है एप ब्लॉक क्नॉल प्लेस और यहां मैं मिलाओं मिस्टर बचल सिंग रावजी से जिनका वाट्स अप नंबर आप स्क्रीन पर देख पारे होंगे एक अच्छे दील के यह है दोस्तों आल न्यू 2021 मारुती सुजु की एस्प्रेसो वी एक साइस सी एंजी वेरिंट और जहां तक इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइस जाती है 5.12 लाक एक्षो रूम प्राइस दिली वहीं इसकी ओन रोड प्राइस जाती है 5.58 लाक और कंपनी इसमें ओफर कर रही है 2 यर्स और 40,000 किलोमेटर की स्टुन्डर्ड वारंटी जैसे आप एक्स्टेंड भी करवा सकते हैं चलिए आप बात करते हैं इसके फ्रंट इस स्ट अईद्र स्ट रूर में दिया गया है फ्रंट गरिल कुछ इस तरह करें जो की काफी एनहांस कर देते है करने ऊसे और इसके अलाबा इसके front profile काफी bold और aggressive नजराती है चलिए आप बारत करते हैं इसके side profile की और इसके side profile में brake की बात करें तो front में ventilated disc and rear में drum brake दिया गया है suspension की बात करें तो front में MacPherson stud with coil spring and rear में दिया गया है torgen beam with coil spring turning radius provide किया गया है 4.5 meter चलिए अब बात करते हैं इसके dimensions की dimensions के according length दिया गया है 3565 mm width 1520 mm height 1564 mm wheelbase 2380 mm ground clearance 180 mm boot space 270 liter fuel tank 27 liter petrol में and CNG में 55 liter का provide किया गया है और इसके अलाबा आपको मिलते हैं इसमें 14 inch के steel wheel with wheel cover और wheel size 145 ATR14 fender पे provide किया गया है turn indicator जैसे कि आप यहाँ पे देख भारे हो वहीं इसके side profile में मिलते हैं black color के ORBM और यहाँ पे front side antenna और rein visor as an accessory के तरफे install करवाया गया है और इसके अलावा rear profile में सबसे उपर आपको मिलते हैं integrated spoiler with high mounted stop lamp और यहाँ पे black touch दिया गया है CNG का sticker, C-saved tail lamp unit और tailgate के left side espresso की बैजिंग बीच में सुझू की का logo और black color का rear bumper, reverse parking sensors के साथ number plate की जगव यहाँ पे दिया गया है skid plate black color के रहने वाले हैं चली आप बात करते हैं interior की तो right side से check out कर लेते हैं यहाँ पे front door पे आपको all black theme दिया गया है जैसे के आप यहाँ पे देख पारे हो और इसके power window के control आपको center console में dashboard layout पे मिलते हैं और इसके dashboard layout चेक आउट कर लीजेगा काफी premium dashboard layout इस micro SUV के जैसे के आप यहाँ पे देख पारे हो काफी premium वहीं इसमें प्रोबाइट किया गया है dual tone fabric अपोस्टी काफी comfortable sheets जैसे के आप यहाँ पे देख पारे हो जो की आपको hold करके रखती है और integrated headrest प्रोबाइट किया गया है इसके लाबर left side से भी आपको check out करा देता हूँ जिससे आपको better idea मिल सके यहाँ पे आप देख पारे होंगे कि all black touch दिया गया है task board layout check out कर लिजेगा left side से भी जिससे आपको better idea मिल सके चलिए अंदर बैठते हैं और बात करते हैं इसके globe box की just a sufficient जगह रहने वाली है और इसके लवा यहाँ पे आपको इसके उपर दिया गया है space mobile होगे रहा रख सकते हैं round shape AC wind प्रॉबाइट किया गया है और इसके उपर AC wind कुछ इस तरह दिया गया है digital instrument cluster प्रॉबाइट किया गया है और इसके लवा music system audio दिया गया है जो की Bluetooth connectivity, Radio FM, Aux and USB को support करता है और इसके लवा power window के control front side कुछ यहाँ पे दिया गया है manual climate control और 12 बॉर का charger, 2 cup holder और 5 speed manual transmission यहाँ पे दिया गया है black color में और यहाँ पे storage minor storage दिये गया है और steering wheel tilt नहीं दिया गया है three spokes दिया गया है जिसमें कोई भी control आपको नहीं मिलते है airbag यहाँ पी मिलते है आपको और सुजू की का logo कुछ इस तरह रहने वाला है और co passenger side vanity mirror नहीं दिया गया है और driver side भी नहीं दिया गया है बीच में cabin light आपको मिलते है halogen bulb के साथ चलिए अब बात करते है रियर cabin comfort की तो open कर लेते हैं इसके rear door को और इसमें all black theme आपको दिया गया है manually adjusted window के control यहाँ पे provide किया गया है front में आपको power window मिलते है और grab handle दिया गया है bottle holder आपको rear pocket में नहीं मिलते है और integrated headrest आपको rear seats पे दिया गया है और इसके लब पार्सल ट्रे यहाँ पे अबलेबल नहीं कराया गया है चलिए left side से भी आपको check out करा देता हूँ जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो इससे आपको एक better idea मिल सके और इसके interior space को आप एक बार गौर से देख लीजिए और चलिए अंदर बैठते हैं बात करते हैं leg room की तो इस micro SUV में बहुत जबरदस जगह आपको leg room में मिलने वाले head room में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो और rear seat से front के ओर देखें तो VXI CNG variant का जो dashboard layout है कुछ इस तरह दिखने वाला है काफी premium dashboard layout चलिए आप बात करते हैं इसके boot space की जो कि सबसे important है यहाँ पे lever है जिसे हलके से pull करके आप इसे open कर सकते हैं boot gate को और यहाँ पे आप देखिएगा CNG cylinder provide किया गए है और CNG cylinder रखने के बाद यहाँ पे कोई भी जगह नहीं बचती है चोटे मोटे समान आपके आ सकते है daily city purpose के लिए यह बहुती भैतरीन option है यहाँ पे आपको mileage बहुती जबरदस्त दिया गया है जो कि आगे मैं mention करने वाला हूँ कुछ इस तरह का जगह रहने वाले है जिससे आपको better idea मिल सके close look दिखा देता हूँ चलिए अब close करते हैं इसके boot gate को और बात करते हैं इसके engine की espresso में मिलते हैं आपको BS6 compliant 1 liter 3 cylinder K10B petrol engine जहां तक power performance की बात करें तो 67 BSV की power 5500 rpm पे and 90 nm का peak talk generate करता है 3500 rpm जहां तक transmission की बात करें तो आपको मिलते हैं इसमें 5 speed manual transmission और इसके लाबा CNG में power performance की बात करें तो 58 BSV की power 5500 rpm पे and 78 nm का peak talk generate करता है 3500 rpm वहीं mileage की अगर हम बात करें तो petrol variant में company claim करती है 21.4 kmpl की mileage वहीं CNG में आपको मिलते हैं 31.2 km kg की mileage जो की city purpose के लिए एक भेतरीन option रहने वाला है safety features की अगर हम बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं driver side airbag ABS with EVD reverse parking sensors seat belt reminder driver side and co passenger side pre-tational and force limiter seat belt optional engine immobilizer front impact beam side impact beam anti-tap device speed alert system crash sensors जैसे premium safety features provide किये गए हैं और आपकी जानकारे के लिए बता दो कि 1st April 2021 से सबी गाड़ियों में dual airbag mandatory होने वाली है ये थी दोस्तों कम्प्लीट वाकराउं रिप्यूर 2021 मारुती सुजू की Espresso VXI CNG variant की आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएगा और एक लाइक तो बनता है चैनल को सब्सक्राइब के बेगर बिल्कुल मज़ेगा क्योंकि मैं अपनी चैनल पे रोज आना ही हुई Automobile सेक्टर से जुड़ी News, Reviews, Test Tribes, WalkRounds, Comparison, Accessories आपसे साज़ा करते रहता हूँ तो चलि दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए धैंक यू धन्यबाद जैहिन